तो hello friends, welcome back technical trak. ऐसे कई तरीके होते हैं जिनके जरिए आप अपने Laptop desktop को जो है Safe mode में इनेबल कर सकते हैं, लेकिन आज के वीडियो में हम आपको सबसे इजीएस्ट वे बताएंगे कि किस तरीके से एक इजी ट्रिक से आप अपने Laptop desktop को जो है Safe mode में इनेबल कर सकते हैं। यानी नॉन टेक्निकल बंदा भी हमारे इस वीडियो को देखेगा तो आसानी से अपने जो है Laptop desktop को Safe mode में इनेबल कर सकता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, देर नहीं करते हैं, आपको बताते हैं किस तरीके से आपको Safe mode में अपने Laptop desktop को इनेबल करना है और आखिरकार क्यों Safe mode में हमें इनेबल करने की जरूरत पड़ती। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हम Safe mode में अपने Laptop desktop को क्यों करते हैं, क्या जरूरत पड़ती है जिसके कारण हमको अपना Laptop desktop जो है Safe mode में इनेबल करना पड़ता है या Safe mode में उसको चलाना होता है। दोस्तों क्या होता है, कई सारी ऐसी फाइल्स होती हैं, कई बार वो डिलीट नहीं होती, कई ऐसे फोल्डर होते हैं जो डिलीट नहीं होते, या फिर कहें हमारे सिस्टम में ब्लू डंप का एरर आ जाता है, हमारा ओएस जो है करप्ट होने लगता है, बार बार आपको ब्लू डंप का एरर आ रहा है, तो इससे आपको पता लगता है कि हमारा जो है ओएस करप्ट होने वाला है। तो ब्लू डंप आने से धीरे धीरे क्या होता है, आपका Laptop करप्ट हो जाता है। अगर ये बार बार आएगा तो आपका जो ओएस है बिल्कुल करप्ट हो जाएगा और जितना भी डेटा है वो आपका लॉस्ट हो जाएगा। तो इस सबसे बचने के लिए सबसे ईजिएस्ट वे, सबसे आसान तरीका होता है कि आप अपने सिस्टम को, आप अपनी Laptop desktop को जो है Safe mode में इनेबल कर दें। और जैसे ही आप Safe mode में इनेबल करेंगे तो जो फोल्डर्स, जो फाइल्स आपकी डिलीट नहीं होती है वो डिलीट हो जाएगी। और अगर आपका जो है Laptop desktop में ब्लू डंप का एरर आ रहा है तो वो भी रिजॉल्व हो जाएगा। बस आपको कुछ घंटे के लिए अपना जो है Laptop desktop जो है Safe mode में इनेबल करके रख देना है। तो इन सब के लिए आपको अपने Laptop desktop को जो है Safe mode में इनेबल करने का जरूरत पड़ता है। अब बहुत सारे तरीके होते हैं जिनसे हम Safe mode इनेबल कर सकते हैं, लेकिन Windows 10 और 11 के अंदर सबसे इजीएस्ट वे आज मैं आपको बता रहा हूं। So friend, do not waste your time, let's start the video. तो सबसे पहले आपको विंडोज और आर की जो है प्रेस करना है अपने Laptop desktop में, और जैसे ही आप विंडोज प्लस आर की प्रेस करेंगे और रन वाला विंडो अपीयर हो जाएगा। अब रन वाला विंडो जैसे ही अपीयर हो जाएगा तो उसमें लिखना है आपको एम एस कॉन्फ़िग। तो देखिए हमने यहाँ पे एम एस कॉन्फ़िग लिख दिया। उसके बाद आपको ओके करना है और ओके करने के बाद सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन का जो है विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं general boot services startup tools यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। तो आपको किस पे क्लिक करना है, आपको करना है बूट पर क्लिक। और जैसे ही आप बूट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने Windows 11 का जो है करंट ओएस डिफॉल्ट आ जाएगा। और यहाँ आप नीचे देख सकते हैं एडवांस ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, बूट ऑप्शन दिखाई दे रहा है और यहाँ पे लिखा हुआ है Safe Boot. तो आपको सबसे पहले क्या करना है, Safe Boot पे आपको क्लिक करना है, टिक करना है। और जैसे ही टिक लग जाएगा तो इसमें आपको वन टू थ्री फोर ऑप्शन दिखेंगे, मिनिमल का, अल्टरनेट सेल का, एक्टिव डायरेक्टरी का, नेटवर्क का। तो ये आपको कुछ भी छेड़नी नहीं है, टाइम आउट थर्टी सेकंड का है, कुछ भी नहीं छेड़ना, आपको सीधा अप्लाई करके ओके कर देना है। और जैसे ही आप अप्लाई ओके करें तो सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के बाद आपका रीस्टार्ट एग्जिट विदाउट रीस्टार्ट आएगा।
तो आपको रिस्टार्ट पर क्लिक करना है और जैसे ही आप रिस्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है Laptop desktop रिस्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए हमारा Laptop जो है रिस्टार्ट हो गया है। यहाँ पे कंट्रोल और डिलीट यानी लॉक पर हमारा जो है Laptop अभी है। चलिए इसमें हम अपना पासवर्ड डाल देते हैं और फिर आपको लॉगिन करके दिखाते हैं कि किस तरीके का जो है हमारा डिस्प्ले सामने निकल के आता है हमारा laptop after boot safe mode enable करने के बाद। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं किस तरीके का ब्लैक ब्लैक विंडो आया है। इतने सारे आइकन हैं, जो स्मॉल आइकन थे वो काफ़ी बड़े आइकन हो गए हैं। यानी Safe mode में जब भी आप अपने Laptop desktop को खोलोगे तो उसके आइकन काफ़ी बड़े हो जाएंगे। और देखिए चारों कॉर्नर पर आपको लेफ्ट राइट बॉटम डाउन सब जगह आपको Safe mode लिखा नजर आ रहा हुआ, यानी हमारा जो Laptop है उसका विंडो जो है Safe mode में इनेबल हो गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं Safe mode के अंदर जो है इंटरनेट वगैरह कुछ भी नहीं चलता है। तो Safe mode में इनेबल करने का यही रीजन होता है कि आपके Laptop desktop को जो है एक Safe mode दिया जाए कुछ घंटों के लिए, से आपका ब्लू डंप वाला एरर जो है फिनिश हो जाए यानी ख़त्म हो जाए। उसके बाद अगर आपको Safe mode को फिर से डिसेबल करना है तो किस तरीके से करना है, चलिए आपको वो भी दिखाते हैं। एक बार फिर से आपको विंडोज आर की प्रेस करना है और वहाँ पर बूट को आपको हटा देना है और अपने सिस्टम को जो है रीस्टार्ट कर देना है। इस तरीके से देखिए हमारा जो Laptop है वो रिस्टार्ट हो गया है और जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपका Safe mode हट जाएगा। तो ये सबसे आसान तरीका है Safe mode को इनेबल करने का। Windows 10 और 11 का सेम प्रोसीजर होता है और ये जो विंडोज है हमारा वो 11 है, तो Windows 11 पर भी आप सेम प्रोसीजर से कर सकते हैं अपना Safe boot इनेबल। और अगर अब भी आप Windows 10 यूज कर रहे हैं तो उसमें भी आपको सेम प्रोसीजर करना है। इस तरीके से आपका Safe mode इनेबल हो जाएगा। तो ये था फ्रेंड्स Safe mode को इनेबल करने का एक आसान तरीका जिससे आप अपने सिस्टम को Safe mode में इनेबल कर सकते हैं। अगर ब्लू डंप का एरर आ रहा है, कोई फाइल आप डिलीट करना चाहते हैं तो Safe mode में जाके ये सारे काम आप कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में कुछ और की जानकारी लेके आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।